Guys, welcome back to Snappy Girls. तो बहुत सारे लोग हैं, बहुत कमेंट करते हैं, मैं रिप्लाई करती हूँ पर सबका नहीं कर पाती, इस वजह से तो काफ़ी सारे कमेंट्स आ रहे थे, मैंने सोचा इनका रिप्लाई करती हूँ वीडियो के थ्रू, सब तक पहुँच जाएगी बात। तो एक लवली जी हैं, उन्होंने कमेंट किया है, सूरज जी के गुजर जाने के बाद <clears throat> सपना जी आगे पढ़कर एक अच्छी जॉब करती तो आज आपको ये दिन देखना नहीं पड़ता। ये मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा दूंगी। अभी बताओ, मैं जॉब करने जाती, बच्चों को कौन देखता और कैसा कैसा माहौल फेस किया है वो आप लोगों ने नहीं किया, वो मैंने किया है। कुछ ही देखा है आपने, उससे ज़्यादा नहीं देखा, क्योंकि दस मिनट के ब्लॉग में आप पूरा नहीं देख सकते कि कौन अपनी ज़िंदगी कैसे जी रहा है। मैं जॉब करने जाती, बच्चों को कौन देखता, फैमिली को कौन देखता, और जॉब से जो मेरे साथ हुआ है इसका क्या लेना देना। चलो मैं जॉब करती, पैसे कमाती, और ये मेरे साथ जो हुआ है फिर ये दिन नहीं देखना पड़ता, क्या सेंस था, मुझे कुछ समझ नहीं आया इससे। तो मेन है, देखो मैं सेल्फ डिपेंड हूँ, मुझे ज़रूरत नहीं कि मैं बाहर जॉब करूँ। मेरे बच्चों को पालना, मेरे फैमिली को देखना, ये मेरे लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और जो पता है पैसा है ना, वो ज़रूरी नहीं आपको सारी खुशियाँ दे दे कि इतना सब कुछ हो गया, पैसा है सारी तुम्हें खुशियाँ मिल जाएं, या जॉब करने से तुम्हें खुशी मिल जाए। यार जब सब कुछ खत्म हो गया तुम्हारे, जॉब करने से क्या हो जाएगा। <clears throat> तो मैं सेल्फ डिपेंड हूँ, इतना बहुत है मेरे लिए। मैं कर रही हूँ अपनी फैमिली के लिए, बच्चों के लिए, सबके लिए कर रही हूँ। पापा जी हैं वो भी कर रहे हैं, तो जॉब करना ज़रूरी नहीं है। मेरे बच्चों को कौन देखेगा, फैमिली को कौन देखेगा, यही है इसका रिप्लाई। और आपको पहले समझना चाहिए सामने वाले को कि जॉब से और जो मेरे साथ आज हुआ है उसका कोई लेना देना ही नहीं है। मैं तो अब ये भी नहीं बोलती कि भगवान ने किया है, कि बस हाँ थोड़ा गुस्सा आ जाती तब ये लगता है कि भगवान ने ये क्यों किया मेरे साथ। ये है किस्मत का लिखा हुआ, जब सब बोलते हैं ना, तो ये मैं मानती हूँ कि शायद मेरी किस्मत ऐसी थी कि दो बार हुआ मेरे साथ, मेरी शादी हुई, पर नहीं था मेरी किस्मत में तो नहीं था, बस चल दो। <clears throat> अब हम चलते हैं नेक्स्ट कमेंट की तरफ। तो एक नहीं काफ़ी सारे कमेंट आए हैं, इस चीज़ को आज मैं बहुत अच्छे से क्लियर करूंगी, तो प्लीज़ इसको दोबारा मत लेके आना मेरी शादी को लेके कि मैं दोबारा और शादी कर लूं। अब फिर से शादी करनी पड़ेगी अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के लिए, तभी ये सब कुछ खत्म होगा, ऐसे ही आपका जीवन चलता रहेगा, वरना ये सब है ना। और भी हैं, आपकी बच्ची छोटी है, आपको शादी करनी पड़ेगी। मैं सारे कमेंट यहाँ पे लगा दूंगी, आप लोग रीड कर लेना, मतलब वही मेरी शादी को लेके। तो मेरी शादी करने से जो मेरे सास ससुर हैं उनका बेटा वापस नहीं आ जाएगा, है ना। और शादी देखो ये कोई खेल नहीं होता कि एक कर ली, दो कर ली, तीन कर ली, मतलब करते ही रहे, ये कोई खेल नहीं है, ये जिंदगी है और ऐसा नहीं होता। बोलना आसान है कि आप लोगों ने मेरे को वीडियो में देखा और इसे बोल दो इसकी शादी हो जाएगी, खुश हो जाएगी, नहीं होते भाई। सूरज जी के जाने के बाद मेरी बच्ची छोटी थी और इसी घर में मेरी दोबारा शादी हुई थी, जिससे मुझे बाहर ना जाना पड़े, ये सब कुछ फेस ना करना पड़े और मेरी बच्ची को भी पापा मिल जाए, ठीक है।
<clears throat> जो बच्ची थी सूरज जी की, rajveer जी ने उसको बिल्कुल पापा जैसा प्यार दिया क्योंकि वो उनके भाई थे, ठीक है। अब मेरी दोनों बेटियाँ हैं, ना तो उनको कोई ऐसा जीवन में कोई प्यार दे सकता है और ना ही मेरे जो सास ससुर है उनको कोई बेटा बन सकता है, ना ही मेरा कोई पति बन सकता है। तो ज़रूर नहीं कि पति, हाँ मैं मानती हूँ इस चीज़ को कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ और पति के बिना जीवन काटना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होता है, पर काटना पड़ता है। मेरी बच्ची है, मेरा परिवार है। देखो जख्म जब ज़्यादा हरा भरा होता है ना तब ज़्यादा चोट लगती है, दर्द ज़्यादा होता है। जैसे जैसे टाइम होगा मेरी बेटियां बड़ी होंगी, मैं खुश रहने लगूंगी उनके साथ बहुत अच्छे से। तो जो शादी वाला क्वेश्चन है कि उसको लेके मैं खुश रहूं, तो ये कभी नहीं हो सकता। और ये मेरा घर है, ये मुझे संभालना है। तो ये कमेंट आप कभी मत करना कि शादी कर लो फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा, कभी कोई कुछ ठीक नहीं होगा। और <clears throat> शादी कोई गुड़िया और गुड्डा का कोई खेल नहीं है कि रोज रोज करते फिरो ये, ठीक है। तो प्लीज़ आप ये कमेंट ना करें शादी को लेके, काफ़ी सारे कमेंट आए थे तो मत करें ये वाली चीज़ है ना। मैं फिर हाँ एक वो कर रही थी कि आप मम्मी भी बनो पापा भी बनो। हाँ मैं ये करूँगी कि मैं अपनी बेटियों के लिए मम्मी भी पापा भी दोनों, मतलब कोशिश करूंगी कि मैं वो चीज़ कर पाऊँ। हाँ बस थोड़ी सी कमी है। और मेरी जैसे अकेली देखो मैं नहीं हूँ कि इस दुख को फेस कर रही हूँ, बहुत सारी लड़कियां देखो कितने सारे कमेंट करती हैं ये कि हमारे साथ भी ये हुआ, आपको देख के हम स्ट्रांग हैं, मेरे साथ भी ये हुआ, मैं अपने बेटे के लिए जी रही हूँ। तो <clears throat> कहते हैं ना एक दूसरे को दुख को देख के कि हाँ यार मेरे जैसी ये जी भी तो जी रही है तो मैं भी जी सकती हूँ, उससे होप मिलती है, एक लगता है कि हमारे जैसे बहुत हैं। तो वो जो लिखा रहता है वो हमें भोगना पड़ता है और जीना भी पड़ता है। और ज़रूरी नहीं जीने के लिए वो चीज़ ही ज़रूरी हो, जब हमारे भाग्य में नहीं है पति का सुख तो नहीं मिल सकती। तो ये कभी नहीं होगा। शादी शादी को लेके मत करो कमेंट। सो मतलब सोचना क्या, वो दूर दूर तक नहीं है, वो कभी नहीं होगा। चाहे आ, मैं आज छोटी हूँ या कुछ भी हो, कितनी भी लाइफ पड़ी है, मैं अकेले बहुत अच्छे से काट सकती हूँ अपनी बच्चियों के लिए और अपने परिवार के लिए। मेरा परिवार बहुत अच्छा है। हाँ यार, पर दुख होता है, इसको ये नहीं बोल सकते कि अब मैं बिल्कुल ही भूल जाऊँ एकदम से, कैसे भूल जाऊँ। धीरे धीरे सबको टाइम लगता है, आ, भूलता कोई नहीं है, पर आदत हो जाती है। जैसी आज मेरी ज़िंदगी चल चल रही है ना, उसको जीने की आदत हो जाएगी, हाँ कि ठीक है नहीं है तो नहीं है। और बच्चियों को देख के बहुत पता है खुशियाँ मिलेंगी। जैसे अंशु बोलती है मेरे से, आरू भी बोलती है, आरू भी समझने लगी। अंशु बोलती है कि भाभी हम आपको बहुत सारी खुशियाँ देंगे, हम ये करेंगे, बेटियां भी बहुत कुछ करती हैं और देखो कितनी खुशी मिलेगी जब आरू आरोही मैं हम बड़े हो जाएंगे, हम साथ में घूमेंगे फिरेंगे, मतलब बहुत सारी बातें करती हैं। तो सोच के खुशी होती है, वो टाइम आएगा जब और अच्छा लगेगा। <clears throat> ये हो गया। और हम बात करते हैं एज की। तो मेरी एज को लेके मैंने बोला मैं ट्वेंटी फाइव की हूँ। तो मैं आपको, मैं अपना आधार दिखाती हूँ ऐसे। तो ये है मेरा आधार twenty four zero nine one triple nine, ठीक है? चौबीस मंथ नाइन और उन्नीस सौ निन्यानवे। देख लिया अच्छे से, यही है, ठीक है? अब बात करते हैं कि आप लगती नहीं हो कि आप ट्वेंटी फाइव की हो। देखो, <clears throat> आप मेरी पहले वीडियोस देखना, मैं इस चीज़ को क्यों एक्सप्लेन कर रही हूँ, क्योंकि जज करना आजकल बहुत ज़्यादा वो हो गया है कि खुद को नहीं देखना, मैं सामने वाले को टोंट मारने है। और मैंने एक उसमें बोला था कि यार मेरी ज़िंदगी जहाँ शुरू हुई वहाँ ख़त्म हो गई, यहाँ से लोगों की ज़िंदगी शुरू होती है। तो मेरे को ये नहीं लग रहा कि तुम मुझे चाहे बीस की समझो, चालीस की समझो या मुझे पचास की समझो, इस चीज़ से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मेरी एज कौन क्या समझ रहा है, ठीक है? जज करने लग जाती हूँ, क्यों ही करना भाई, ज़िंदगी पता है जैसे आज मैं ऐसे रहती हूँ या मेरा फेस जो भी है, मैंने कैसी कैसी चीज़ें फेस की हैं। आप लोग कहते हो ना कि बहुत से लोग कमेंट कर जाते हैं, हमारी रूह काँप जाती है आपकी लाइफ को देख के, आपके बारे में सोच के, और सोचो मैंने तो वो लाइफ जी रही हूँ तो कैसा लगता होगा। आज हमारा पति है तो हम बहुत अच्छे से रहते हैं, बहुत काफ़ी लोग, मैं भी रहती थी यार अच्छे से तब, अब जब है नहीं कुछ चीज़ें, पूरी पूरी रात रोना धोना, कैसे कैसे ज़िंदगी काटना, तो उसमें तुम्हारी पता है क्या हालत हो जाती है। तो स्किप करो, छोड़ो, क्या ही करना इस कमेंट को लेके। और भी बहुत लोग हैं जो मुझे बहुत अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, बस ऐसे ही करते रहें। और सब लोग बोलते हैं ना जीना है ना बच्चों के लिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है। हाँ मैं बच्चों के लिए जीऊँगी, परिवार के लिए भी जीऊँगी, पर दुख होता है यार, सब बुरा भी लगता है, सब कुछ होता है, टाइम लगेगा। बस मैं यही कहूँगी कि हर चीज़ को टाइम लगता है बस। हम्म मेरी बहुत प्यारी प्यारी बच्ची हैं, बहुत प्यारी प्यारी तीन बेटियां हैं मेरी, बहुत। चलो बाय बाय एवरीवन। और सारे कमेंट्स के रिप्लाई नहीं कर पाऊंगी, इतना ही कर।